नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं SSC CGL Exam 2021 जो कि 13 अगस्त से 24 अगस्त 2021 तक टोटल 21 शिफ्ट में कंडक्ट हुआ है। तो इन सभी शिफ्ट में पूछे गए टोटल 100 साइंस के सवाल है। इस वीडियो में एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करने वाले हैं, जो आने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है वीडियो। तो वीडियो के अंत तक आपको जरूर बने रहना। ये सभी महत्वपूर्ण सवाल यहाँ पर साइंस के सवाल जो पूछे गए हैं, यही स्पेशल सवाल कवर होने वाली। बाकी इससे पहले सीजीएल के ऑल शिफ्ट के सभी क्वेश्चन 525 क्वेश्चन का अलग से वीडियो आ चुका है, उसकी पीडीएफ फाइल भी आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो जो ऑलरेडी अवेलेबल है, जिसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसकी free of cost PDF file आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाली है। जिन भी कैंडिडेट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। पीडीएफ फाइल में डाउनलोड करने में कोई भी एरर आता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डेमो वीडियो भी मिल जाएगा, वहां से भी आप देख सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल जाने और कवर करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए, सही डायरेक्शन देने के लिए, टाइम मैनेजमेंट है, इन सभी के लिए स्मार्ट वर्क के तौर पर mock test लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और डेली mock test के लिए अनलिमिटेड mock test और सभी एग्जाम्स के mock test एक साथ एक ही पास में अटेम्प्ट करने के लिए टेस्ट बुक आपके लिए बेहतरीन धमाकेदार ऑफर जो यहाँ पर फेस्टिवल ऑफर ये लेकर आ रहे हैं। जो पहले बारह मंथ का पास था वो अभी आपको चौदह मंथ की वैलिडिटी में मिलने वाला है। इसमें भी ये पास आपको दो सौ अस्सी रुपये में अवेलेबल हो रहा है। यदि आप TTGK Coupon Code यूज़ करते हो तो एक सौ बीस रुपये यहाँ पर डिस्काउंट हो गए। टू एट्टी में आप चौदह मंथ का अनलिमिटेड mock test यानी सारे एग्जाम्स के एक ही पास में mock test अवेलेबल है। चाहे आप SSC की तैयारी करते हो, रेलवे, बैंकिंग, डिफेंस या फिर अदर कोई भी स्टेट या सेंट्रल लेवल गवर्नमेंट एग्जाम से चार सौ प्लस एग्जाम्स के यहाँ पर छब्बीस हज़ार प्लस mock test है। और इन mock test देने से आपका क्या होगा, पचास परसेंटेज तैयारी है वो mock test से कवर हो जाती है। बाकी आपकी जो मेहनत रहती है, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट हो गया, कौन सा सेक्शन वीक है, ये सभी mock test से ही कवर होता है। और एस टेस्ट बुक पर आप सारे एग्जाम्स के mock test है, किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो एक ही साथ यानी एक ही पास में अटेम्प्ट कर सकते हो। और TTG के Coupon Code से ये अभी आपको चौदह मंथ में मिल रहा है और टू एट्टी रुपये में ये आप ग्रैब कर सकते हो इस डील को। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। जो भी SSC CGL Exam 2021 में विज्ञान से संबंधित सौ सवाल पूछे गए हैं, एक्स्ट्रा फैक्ट जानते हैं। पहला सवाल देखिएगा, गर्भनाल में कुल कितनी धमनी होती है? टोटल जो आर्टरी होती है गर्भनाल में वो आपको पूछा है। तो गर्भनाल में टोटल धमनी होती है वो दो धमनी होती है। यदि आपको पूछ ले कितनी वेंस होती है, सिराएं कितनी होती है, तो एक सिरा दो धमनियां होती हैं। गर्भनाल है वो धमनियां क्या काम करती है, तो गर्भनाल धमनियां भ्रूण से प्लेसेंटा तक ऑक्सीजन रहित रक्त की आपूर्ति करती है। प्लेसेंटा तक जो भी पोषण जाता है भ्रूण से, तो भ्रूण से जो प्लेसेंटा तक ऑक्सीजन रहित रक्त की आपूर्ति है वो आर्टरी जो गर्भनाल धमनियां हैं उनके द्वारा की जाती है। और कितनी होती है टोटल, दो होती है। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, लसिका जो लिम्फ है वो सफ़ेद रक्त कोशिका यानी डब्ल्यूबीसी से निर्मित एक हल्का साफ तरल पदार्थ है जो रक्त में हानिकारक किस पर आक्रमण करता है। लिम्फ है सफ़ेद रक्त कोशिकाओं से जो निर्मित होता है वो जो हानिकारक पर आक्रमण करता है, बैक्टीरिया से हमारी रक्षा करता है, तो ये बैक्टीरिया पर आक्रमण करता है। जीवाणु यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, बैक्टीरिया पर ये लसिका है जो एक हल्का साफ तरल पदार्थ होता है जो बैक्टीरिया को मार देता है, उन पर आक्रमण करता है।
बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है श्वेत रक्त कोशिका का अन्य नाम क्या है, तो इसे लिम्फोसाइट बोला जाता है। और ये जो लिम्फोसाइट है या फिर डब्ल्यूबीसी है, इसका कार्य क्या रहता है, ये इम्यून पावर अपनी बढ़ाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता है, ये जो प्रतिरक्षा प्रणाली है इसका ही हिस्सा है। लिम्फोसाइट दो प्रकार की सेल्स होती हैं, बी सेल्स और टी सेल्स होती हैं। बी कोशिका ही ये एंटीबॉडी का उत्पादन करती है जो एंटीजन को मार डालती है, जिसका उपयोग हमलावर बैक्टीरिया, वायरस और विषाक्त पदार्थों पर हमला करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर कौन सा अंग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल स्रावित करता है जो रोगजनक बैक्टीरिया को मारने में हमारे शरीर की मदद करता है? तो एच सी एल जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वो किस अंग से स्रावित होता है? स्टोमाक यानी अमाशय, पेट कह सकते हो, पेट से ये स्रावित होता है अमाशय से, जो कि बैक्टीरिया वगैरह है उनको मारने में सहायक है। तो एच सी एल प्रोड्यूस होता है स्टोमाक से। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर आवर्त सारणी में अत्यधिक विद्युत ऋणात्मक हेलोजन और अत्यधिक विद्युत धनात्मक क्षार धातुओं को किसके द्वारा अलग किया जाता है? तो हेलोजन जो तत्व रहते हैं आवर्त सारणी में वो सत्तरवां ग्रुप है, लास्ट ग्रुप रहता है अट्ठारहवां ग्रुप। आपको पूछा है जो अत्यधिक विद्युत ऋणात्मक यानी सत्रहवां ग्रुप हेलोजन और अत्यधिक विद्युत धनात्मक जो क्षार धातु यानी ग्रुप वन की बात हो रही है, और ये आपस में किन के द्वारा अलग होते हैं? सत्रह से अट्ठारह, अट्ठारह से वापस वन आता है, तो अट्ठारह ग्रुप से आपस में पृथक होते हैं। अट्ठारहवां ग्रुप है उत्कृष्ट गैस का ग्रुप है, तो ये उत्कृष्ट गैस ग्रुप से आपस में अलग रहते हैं। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर एक स्थिर चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में एक वर्णक्रमीय रेखा को कई घटकों में विभाजित करने के प्रभाव को जिमान इफेक्ट कहा जाता है। तो जिमान इफेक्ट की आपको परिभाषा दे रखी थी। टोपाज यानी जो पुखराज है ये एल्यूमिनियम और फ्लोरीन सहित किसका खनिज है? तो इसका आपको यदि केमिकल फॉर्मूला पता है तो आप इजीली कह सकते थे। तो यहाँ पर देख रहे हो सिलिकेट है, एल्यूमिनियम तो है ही है और फ्लोरीन के साथ साथ सिलिकेट हो जाएगा, तो ये सिलिकेट एल्यूमिनियम और फ्लोरीन का खनिज हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट है वो ऊर्जा की, एनर्जी की। किसी किसकी यूनिट है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट है एनर्जी की, ऊर्जा की इकाई है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट यानी एक ईवी की बात करूं तो वो कितने जूल के इक्वल होती है? एक पॉइंट छः जीरो दो गुणा दस की घात माइनस उन्नीस जूल के इक्वल होती है। और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट है वो एक पॉइंट छः जीरो दो गुणा दस की घात माइनस बारह है, वो अर्ग के इक्वल होती है। तो यहाँ से आपको पता चल रहा है कि अर्ग भी एक किसकी इकाई है? एनर्जी की इकाई है, जैसे इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, और इनमें आपस में क्या संबंध है, जो आपका ये यूनिट कन्वर्जन है ये भी आपको पता होना चाहिए। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितने जूल, एक पॉइंट छः जीरो दो multiply ten to the power minus nineteen joule होते हैं। नेफ्रॉन किस अंग की बुनियादी या कार्यात्मक इकाई है? बहुत बार एग्जाम आ चुका है। नेफ्रॉन है जो किडनी, जिसे आप गुर्दा बोलते हो, तो किडनी की ये एक कार्यात्मक इकाई है।
जो बेसिक फंक्शनल यूनिट है वो किडनी की है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, सवाल नंबर नौ, कौन सी ऐसी प्रक्रिया जिसमें गर्म कम संघन पदार्थ ऊपर की ओर उठते हैं तथा उन्हें ठंडे अधिक संघन पदार्थों के द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है? तो ये दोस्तों होता है संवहन में। तो तीन प्रक्रिया होती है ऊष्मा स्थानांतरण की, एक तो आपके संवहन होती है, एक कंडक कंडक्शन यानी चालन होती है और जिसमें कंपन होता है, तीसरी आपकी रहती है विकिरण रहती है, जो सूर्य से जो किरणें आती है वो विकिरण के माध्यम से। तो संवहन क्या होती है, जैसे ही आप ये मैं मान लेता हूँ एक भगोना है जिसमें पानी गर्म हो रहा है, तो पानी गर्म हो रहा है, सबसे पहले नीचे वाला पानी गर्म होगा, तो नीचे वाला पानी जैसे ही गर्म होगा तो वो हल्का होकर ऊपर चला जाएगा और ऊपर क्या ठंडा पानी वो नीचे आ जाएगा। इस प्रकार आपस में अणुओं का स्थानांतरण होता है, गर्म कम संघन पदार्थ ऊपर की ओर उठते हैं और ठंडा नीचे होता है। तो ये संवहन में होता है। चालन में क्या होता है, अणुओं में आपस में कंपन होने से, जैसे एक लोहे की छड़ है, आपने इस साइड से गर्म करना स्टार्ट किया और धीरे धीरे क्या आप पाएंगे कि यहाँ पर भी वो गर्म हो रही है, क्योंकि अणुओं में आपस में कंपन हुआ, ऊष्मा का स्थानांतरण कंपन के द्वारा होकर आगे की ओर बढ़ रहा है, वो आपकी चालन हो जाएगा, जो कि ज़्यादातर ठोस में रहता है। और संवहन है ये लिक्विड में रहता है और जो विकिरण रहता है वो किसी भी माध्यम की आवश्यकता उसको नहीं रहती है। अगला सवाल देखते हैं, संवेग की विमा निम्न में से किसके समतुल्य है? संवेग है ये आवेग, संवेग क्या होता है, द्रव्यमान गुणा वेग ही तो होता है, तो इसकी विमा है वो इम्पल्स के इक्वल है। अगला सवाल, निम्न में से कौन सा भौतिक, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान और अभियांत्रिकी की एक तरह की विज्ञान का एक अनुप्रयोग है जिसमें कानूनी मामले व दीवानी तहकीकात के विभिन्न तथ्यों की पहचान की जाती है? तो एक साइंस के बारे में पूछा है जो फॉरेंसिक साइंस है, जिसे हिंदी में न्यायालयिक विज्ञान बोला जाता है। यही न्यायालयिक विज्ञान है जिसमें इन सभी सब्जेक्ट का उपयोग किया जाता है और जिसके माध्यम से अलग-अलग प्रश्न पूछे जाते हैं जिससे ये सभी दीवानी मामले हैं इनको निपटाया जा सके। तो ये न्यायालयिक विज्ञान में इन सभी का उपयोग किया जाता है, फॉरेंसिक साइंस बोलते हो आप। टूथपेस्ट बनाने में किसका प्रयोग नहीं होता, ये चार आपको विकल्प दे रखे थे, इनमें से आपकी गैलेना यहाँ पर देख पा रहे हो ऑप्शन सी, ये करेक्ट हो जाएगा गैलेना, जो कि इसका फॉर्मूला बहुत बार एग्जाम आता है लेड सल्फाइड, ये लेड सल्फाइड यानी PbS इसका फॉर्मूला हो जाएगा। टूथपेस्ट में गैलेना का उपयोग नहीं होता है और होता किसका है, तो ये आप देख रहे हो सिलिका का होता है, चूना पत्थर का होता है जो कैल्शियम कार्बोनेट है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का होता है। तो टूथपेस्ट में आमतौर पर जो घटक होते हैं वो पानी रहता है और ये बीस से चालीस फीसदी है। उसके बाद एब्रेस्विस, ये पचास परसेंटेज एब्रेस्विच में क्या होता है, aluminium hydroxide, calcium hydrogen phosphate, calcium carbonate है जो चूना पत्थर आपको दे रखा है, और सिलिका है, हाइड्रो हाइड्रोक्सीपाइटाइट है, ये सभी शामिल रहते हैं। तो चूना पत्थर, कैल्शियम कार्बोनेट इसका फॉर्मूला, तो आप ऊपर उपरोक्त विकल्प में टूथपेस्ट बनाने में कार्य आता है और गैलेना इसमें से नहीं है। दर में दाब का मान प्राप्त करने के लिए थ्रस्ट जो प्रणोद है उसको किससे विभाजित किया जाता है, तो प्रणोद है थ्रस्ट को एरिया से, किससे, क्षेत्रफल से, जो भी कॉन्टैक्ट में आया है क्षेत्रफल वही विभाजित होता है। और दर में दाब का पता लगाने के लिए दाब बराबर क्या होता है, बल बटा क्षेत्रफल तो होता है, बल यानी जो प्रणोद है, थ्रस्ट है, और क्षेत्रफल जो एरिया कॉन्टेक्ट में आया तो एरिया यहाँ पर आपको करेक्ट करना था। होम्योपैथी चिकित्सा के जनक यानी फादर कौन माने जाते हैं? सैमुअल हेमी हैनीमैन इनका नाम है, जो जर्मनी से है। इन्हें होम्योपैथी चिकित्सा का जनक के रूप में जाना जाता है। नाम है इनका दोस्तों सैमुअल हैनीमैन, ठीक है। और महेंद्र लाल सरकार पहले भारतीय थे जो कि इस प्रकार चिकित्सक बने थे होम्योपैथी। अगला सवाल, भूकंप के कारण उत्पन्न प्रत्यास्थ तरंगों को क्या कहते हैं? दोस्तों ये ये इसे कहा जाता है सिस्मिक वेव। जो भूकंप के कारण उत्पन्न होती है वो प्रत्यास्थ तरंगे हैं। भूकंपी तरंगे आप हिंदी में बोल सकते हो, इंग्लिश में सिस्मिक वेव रहती है। और ये जो वेव्स रहती हैं इसमें भी दो टाइप से, एक तो एस वेव रहती है जो अनुप्रस्थ भूकंपीय तरंग है, वो एस वेव है। एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, अनुप्रस्थ भूकंपीय तरंग को क्या कहा जाता है? एस वेव, पी वेव, इस प्रकार विकल्प थे। तो अनुप्रस्थ भूकंपीय तरंग है, इसे एस वेव बोला जाता है। एस का मतलब सेकेंडरी वेव है, और ये सेकेंडरी वेव है वो क्या होती है? अनुप्रस्थ होती है। और जो पी तरंगे है, प्राइमरी वेव है, वो अनुदैर्ध्य होती है। प्राइमरी जो वेव है अनुदैर्ध्य। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो पी वेव रहती है वो एस वेव से ज़्यादा तेज होती है, फास्ट होती है। अगला सवाल देखते हैं, कौन सी प्राकृतिक घटना अंतर्जनित बलों का परिणाम नहीं है? तो इनमें से कौन सी जो प्राकृतिक घटना है वो अंतर्जनित बलों का परिणाम नहीं है? तो कौन सी है परिणाम? तो भूकंप रहती है, ज्वालामुखी भी है और भूस्खलन भी है। ये जो भी आंतरिक बल रहते हैं पृथ्वी के, उन्हीं का परिणाम है, समुद्री तरंग नहीं है, तो ये वाला करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल, एक स्वपोषी जीव की कार्बन और ऊर्जा आवश्यकताओं को किसके द्वारा पूरा किया जाता है? तो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं जो भी स्वपोषी पादप हैं, और वहीं से उनको ऊर्जा मिलती है। तो ये प्रकाश फोटोसिंथेसिस आपका करेक्ट आंसर होने वाला है। और इन्हें एक स्वपोषी कहा जाता है जो प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जैसे पेड़ पौधे वगैरह हैं, वो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन या फिर स्वपोषी पोषण कहलाता है। और अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ है उसको समय से भाग देने पर कौन सी राशि प्राप्त होती है? वेवलेंथ लैम्डा को यदि आप टी से भाग देंगे तो वहां पर आपको वेग प्राप्त होगा। वेग बराबर क्या होता है? वी बराबर क्या होता है दोस्तों? वी नहीं, हाँ, वेग बराबर क्या होता है? लैम्डा अपॉन टी, या फिर कह सकते हो म्यू बराबर सी अपॉन लैम्डा। सी जो वेग है वी अपॉन लैम्डा, तो वी बराबर क्या हो जाएगा? तो ये जो वेग है सी बराबर हो जाता है म्यू लैम्डा, या फिर म्यू क्या होता है, जो आवृत्ति है वो समय की व्युत्क्रमानुपाती होती है, तो लैम्डा अपॉन टी कह सकते हो। तो वेग क्या होता है? लैम्डा अपॉन टी है। तो ये सभी फॉर्मूले भी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो फॉर्मूला है वी बराबर एफ लैम्डा है, यानी जो वेग है वो फ्रीक्वेंसी और लैम्डा के गुणनफल के तुल्य भी होता है। अगला सवाल है, विस्कोस फाइबर है वो किससे प्राप्त किया जाता है? विस्कोस फाइबर है वो सेलुलोज से प्राप्त किया जाता है। रेयन के वस्त्र बनाने में सेलुलोज फाइबर का उपयोग किया जाता है, रेयन के वस्त्र बनाने में, और विस्कोस फाइबर ये सेलुलोज से ही प्राप्त किया जाता है।
जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? जल में घुलनशील वाटर सॉल्यूबल विटामिन है, विटामिन बी सी है, वो जल में घुलनशील है। बी जो भी बी कॉम्प्लेक्स में सारे विटामिन आ जाते हैं, साथ ही साथ सी विटामिन है, ये जल में घुलनशील है। बाकी जो भी विटामिन रह गए यानी ए डी ई के हैं, ये आपके फैट सॉल्यूबल है, वसा में घुलनशील है। रिकेट्स रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? हड्डियों को। रिकेट्स रोग है विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है, जिसे सूखा रोग बोला जाता है। इसमें हड्डियां कमजोर हो जाती हैं यदि आप धूप वगैरह नहीं लेते हो सूर्य से, तो रिकेट्स रोग है वो हड्डियों को प्रभावित करता है। हड्डियां मजबूत करने के लिए आपको सूर्य के प्रकाश में आना होगा। विटामिन ए की कमी से रोग होता है रतौंधी, या फिर इसे जीरोफ्थैल्मिया रोग है, ये भी ए की कमी से। बी सिक्स और बी ट्वेल्व बहुत बार आता है। एनीमिया रोग है जिसमें रक्त की कमी हो जाती है, रुधिर की, हीमोग्लोबिन की। तो एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? विटामिन बी सिक्स से भी होता है, बी ट्वेल्व से भी होता है। सी से स्कर्वी रोग हो जाते हैं, मसूड़े फूल जाते हैं, दांतों वगैरह। तो विटामिन डी की बात करें, सूखा रोग रिकेट्स होता है। ई से जनन शक्ति कम होना, के से रुधिर का स्राव होना या फिर थक्का न बनना, एंटन हीमोफीलिया हो जाएगा। बी थ्री जो कॉम्प्लेक्स में आता है, त्वचा पर दाद होना, बी सेवन लकवा शरीर में दर्द है, ये सभी कुछ इंपॉर्टेंट रोग है विटामिन की कमी से। अगला सवाल, निम्न में से किसे ग्रहीय गति के तीन नियमों की अवधारणा का श्रेय दिया जाता है? तो ग्रहीय गति के जो तीन नियम दिए हैं, कक्षाओं का नियम, क्षेत्रीय चाल का नियम और परिक्रमण काल का नियम है, इसका श्रेय जाता है जॉन्स केपलर को। तो केपलर इनका नाम है, इन्होंने ये तीन नियम दिए थे। कक्षाओं का नियम है जबी, इसका क्या मतलब है? प्रथम नियम है लॉ ऑफ ऑर्बिट का। सभी ग्रह सूर्य के चारों तरफ एक दीर्घवृत्ताकार जिसमें दो फोकस होते हैं, तो दीर्घवृत्ताकार कक्षा में गति करते हैं और सूर्य इस दीर्घवृत्त के किसी एक फोकस पर रहता है, कोई भी एक फोकस पर सूर्य यहाँ पर रहने वाला है। दूसरा है क्षेत्रीय चाल का नियम, तीसरा परिक्रमण काल का नियम। अगला सवाल, निम्न में से कौन सी बीमारी परजीवी के कारण होती है? तो इनमें से मलेरिया करेक्ट हो जाएगा। मलेरिया एक परजीवी से होने वाला रोग है। तो परजीवी के द्वारा होने वाले रोग की ट्रिक क्या है? पेचिस का होना काम पर सोना। क्या? पेचिस का होना काम पर सोना। पेचिस यानी जो एक अपने आप में अलग रोग है, पेचिस रोग। और फिर पेचिस का होना का यानी कालाजार हो जाएगा, और फिर मलेरिया भी यहाँ पर हो जाएगा, पेचिस का होना काम पर सोना। तो यहाँ पर म यानी मलेरिया, पर यानी जो परजीवी से होने वाले रोग की बात हो रही है, और सोने की बीमारी भी इसमें से एक है। तो ये परजीवी से होने वाले रोग है पेचिस, कालाजार, मलेरिया और सोने की बीमारी। और इसके अलावा भी कुछ रोग हैं जो कृमि वाले हैं, जैसे यकृत कृमि, छेरा रोग है, और जो यहाँ पर थेलेरियोसिस है, हुक कृमि है, ये सभी रोग हैं जो परजीवी से होने वाले। बहुत बार एग्जाम आ जाता है वेक्टर बॉर्न डिजीज, यानी वेक्टर जनित रोग हैं जो ज़्यादातर मच्छर के काटने से। ऐसी बीमारियों में आपके मलेरिया, डेंगू है, चिकनगुनिया हो गया, फाइलेरिया, कालाजार है, जापानी इंसेफ्लाइटिस है, ये सभी रोग हैं। ये किससे होते हैं? वेक्टर जनित रोग है, किसी न किसी एक वेक्टर के द्वारा यानी मच्छर के द्वारा ये होते हैं।
हेलोजन तत्वों के बाह्य कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। हेलोजन यानी सत्तरवें ग्रुप की बात हो रही है तो बाह्य कोश में सात इलेक्ट्रॉन हैं। और फिर नेक्स्ट आपका जो अट्ठारहवां ग्रुप है अक्रिय गैसों वाला, उसमें आठ इलेक्ट्रॉन रहते हैं। आवर्त सारणी में कुल कितनी गैसें हैं? याद रखना ग्यारह गैसें हैं। आवर्त सारणी में जो गैसेज हैं वो ग्यारह गैसेज है। कौन सी? Hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, noble gas जितने भी हैं वो भी ये गैसों में आ जाती है, जो helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन है। तो ये कुछ ग्यारह गैसेज है जो कि आवर्त सारणी में। जीव विज्ञान की एक शाखा जिसमें कवक यानी फंगी का अध्ययन किया जाता है, तो फंगी का अध्ययन होता है माइकोलॉजी में। किसमें? माइकोलॉजी। और शैवाल का अध्ययन होता है एल्गी शैवाल का, वो फाइकोलॉजी में होता है। माइको का होता है वो कवक का होता है। अगला सवाल, तीन से बारह समूह वाले तत्वों को जो संक्रमण तत्व कहलाते हैं वो किस ब्लॉक के एलिमेंट हैं? तो ब्लॉक डी आप देख रहे हो जो तीन से लेकर बारह तक है, ये सभी संक्रमण तत्व कहलाते हैं और ये पीरियोडिक टेबल में डी ब्लॉक के अंतर्गत आते हैं। और सबसे पहले एस ब्लॉक है, उसके बाद यहाँ पर डी ये हो गया, एस पी डी नीचे रहता है एफ ब्लॉक। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, हरे शैवाल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो हरे शैवाल ग्रीन एल्गी को क्लोरोफाइसी के नाम से जाना जाता है। क्या? क्लोरोफाइसी हो जाएगा हरा शैवाल। फिर मैं बात करूं लाल वर्ण की, हरा वर्ण के तो क्लोरोफाइसी हो जाएगा, लाल वर्ण के तो उसे रोडोफाइसी बोलेंगे, रेड रोडोफाइसी। भूरा वर्णक है याद रखना फियोफाइसी, भूरा वर्णक है फियोफाइसी। जब एल्गी शैवाल की बात हो ही रही है तो इनसे संबंधित कुछ अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर भारतीय उपमहाद्वीप में एक शैवाल जिसका नाम है अम्बिलिकस, ठीक है। तो ये भारतीय उपमहाद्वीप में ये जो अम्बिलिकस शैवाल है इसका उपयोग खाने में किया जाता है। एग्जाम में सवाल आता है कि अम्बिलिकस शैवाल का उपयोग खाने के रूप में किस महाद्वीप में, उपमहाद्वीप में किया जाता है? तो भारतीय उपमहाद्वीप में। और जो कॉन्ड्रस नामक शैवाल है इसको आयरिश अगार बोला जाता है, कॉन्ड्रस शैवाल को। क्लोरेला नामक शैवाल ये प्रोटीन युक्त होता है, बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है क्लोरेला शैवाल में, इसलिए अंतरिक्ष यात्री है इसका इस्तेमाल करते हैं भोजन के रूप में, तो अंतरिक्ष शैवाल के नाम से भी क्लोरेला शैवाल जाना जाता है। जापान के निवासी अलवा नामक भूरे शैवाल का उपयोग सलाद के रूप में करते हैं, इसी कारण अलवा को समुद्री सलाद भी कहा जाता है। चीन के निवासी वो नोस्टोक नामक एक शैवाल उसको भोजन के रूप में प्रयुक्त करते हैं। स्कॉटलैंड में रोडोमेरिया पल्मेटा नामक शैवाल का उपयोग तंबाकू के रूप में किया जाता है और जापान के निवासी पोरफायरा नामक शैवाल का उपयोग भोजन के रूप में करते हैं। एलईडी बल्ब में किस अर्धचालक का प्रयोग किया जाता है? जो सेमीकंडक्टर एलईडी बल्ब में उपयोग होता है लाइट इमिटिंग डायोड में, वो होता है गैलियम का। अर्धचालक जो प्रयोग होता है उसमें गैलियम ऑप्शन था, गैलियम आर्सेनाइड है, गैलियम फॉस्फाइड है, इन सभी का उपयोग किया जाता है सेमीकंडक्टर के रूप में एलईडी बल्ब में। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर एक आपको पूछा है साइंस का ही कि रम्यता प्रयोजनों के लिए व्यक्तिगत पेड़ों को लगाने और प्रबंधन की विधि है वो दोस्तों आर्बोरिकल्चर के बारे में जो वृक्ष संवर्धन होता है, तो ये पूछा कि वृक्ष संवर्धन क्या है। तो आरबी आर्बोरी जो कल्चर है एक ऐसी कल्टीवेशन रहती है, एक ऐसी सिंचाई विधि है। तो cultivation management and study of individual tree है और ये जो ट्री है एक तरीके से रम्यता के लिए, रम्यता प्रयोजनों के लिए व्यक्तिगत पेड़ लगाते हैं। ये जो प्रबंधन है ये आर्बोरिकल्चर यानी वृक्ष संवर्धन कहलाते हैं। बल गुणा विस्थापन क्या होता है? कार्य ही होता है, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन। अर्थ क्रस्ट किन तत्वों से मिलकर बनी है? अर्थ क्रस्ट की बात करें तो सर्वाधिक यहाँ पर ऑक्सीजन आपको एलिमेंट मिलने वाला है जो कि छियालीस पॉइंट छः फीसदी। ऑक्सीजन के बाद अर्थ क्रस्ट में जो एलिमेंट है वो सिलिकॉन है। सिलिकॉन कितना है? सत्ताईस पॉइंट सात प्रतिशत। उसके बाद एल्यूमिनियम आठ पॉइंट एक प्रतिशत, फिर लोहा है पाँच प्रतिशत, कैल्शियम तीन पॉइंट छः, सोडियम दो पॉइंट आठ, पोटेशियम दो पॉइंट छः और मैग्नीशियम हो जाएगा साथ ही साथ, और ये दो पॉइंट एक प्रतिशत है। तो ये कुछ अर्थ क्रस्ट के एलिमेंट हैं जिसमें सर्वाधिक मात्रा में ऑक्सीजन सिलिकॉन है। अगला सवाल, another name of white ant. तो व्हाइट आंट है, सफ़ेद जो आंट है उसको बोला जाता है दीमक बोला जाता है। क्या टर्माइट इंग्लिश में बोलते हैं सफ़ेद चींटियों को, व्हाइट आंट्स को टर्माइट बोला जाता है। इनका फाइलम है आर्थ्रोपोडा। कौन से तत्वों के लवण सबसे अधिक घुलनशील है? सोडियम। किस तत्वों के लवण है? जैसे NaCl हो गया, जो कि सर्वाधिक कौन से तत्वों के लवण घुलनशील रहते हैं? सोडियम के। एक एकल कोशिका के द्वारा जनन क्षम पूर्ण व्यक्ति पैदा करने की क्षमता है उसे बोला जाता है टोटीपोटेंसी। क्या? टोटीपोटेंसी। एकल कोशिका के द्वारा, एक सिंगल सेल्स के द्वारा एक जनन क्षम पूर्ण व्यक्ति पैदा करने की जो क्षमता है वो ही टोटीपोटेंसी है। कशेरुक किस अंग का भाग है? कशेरुक यानी वर्टिब्री है, ये दोस्तों मेरुदंड का है, स्पाइनल कॉलम का पार्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा ज्वार एक मुख्य कारण है? ज्वार भाटा आता है ना समुद्र में, उसका मुख्य कारण रहता है गुरुत्वाकर्षण बल जो सूर्य और चंद्रमा का लगता है, सूर्य और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण खींचा भी उसका मुख्य कारण है। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, मेलाटोनिन हार्मोन का क्या कार्य है? मेलाटोनिन हार्मोन का कार्य आपको पूछा है। तो मेलाटोनिन हार्मोन की बात करें तो इसका उपयोग ज़्यादातर अक्सर है वो अनिद्रा के अल्पकालिक उपचार के लिए किया जाता है, क्योंकि ये जो हार्मोन है रात में पीनियल ग्रंथि के द्वारा स्रावित किया जाता है और लंबे समय से नींद या फिर जो जागने के चक्कर है उसको कंट्रोल करता है। नींद आना और जागना, ये सभी जो साइकिल रहता है, कब सोना है कब उठना है, ये मेलाटोनिन हार्मोन के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। जब निद्रा न आए तो इसके अल्पकालिक उपचार के लिए भी मेलाटोनिन चक्र गड़बड़ा रहा कहीं ना कहीं नींद का, तो मेलाटोनिन हार्मोन है इसका उपयोग किया जाता है। अगला सवाल देखते हैं, किस प्रसिद्ध रसोई सामग्री को शर्करा भोजी कवक कहा जाता है? जो यीस्ट है इसको शर्करा भोजी कवक के नाम से जाना जाता है। और बेकर के द्वारा उपयोग किए जाने वाले खमीर का वैज्ञानिक नाम क्या है? सैक्रोमाइसेस सेरेविसिया है, इसका साइंटिफिक नेम हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, किसने पाया कि यदि आप दो वस्तुओं को एक समान ऊंचाई से गिराते हैं तो वे एक ही समय में जमीन पर गिरेगी? दो वस्तुओं को एक समान आप हाइट से ड्रॉप करेंगे तो वो एक ही समय में यहाँ पर पृथ्वी पर हिट करने वाली है। ये सबसे पहले किसने पाया है? सबसे पहले इस प्रकार का जो प्रयोग है गैलीलियो गैलीली के द्वारा किया गया है, जो इटली के वैज्ञानिक रहे हैं। और गैलीलियो इसे leaning tower of Pisa experiment के नाम से जाना जाता है। उन्होंने क्या किया, पंद्रह सौ नवासी की बात है, इटली के वैज्ञानिक गैलीलियो गैलीली ने पिज़्ज़ा की झुकी मीनार से अलग-अलग द्रव्यमान के दो गोले गिराकर एक प्रयोग किया। इस प्रयोग का उद्देश्य ये प्रदर्शित करना था कि किसी ऊंचाई से गिरकर जमीन तक पहुंचने में लगा समय गिराई गई वस्तु के द्रव्यमान पर डिपेंड नहीं करता है और इस बात का उल्लेख गैलीलियो के शिष्य विसेंजो विवियानी ने किया था। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, आम का साइंटिफिक नाम आपको पूछा, मैग्नीफेरा इंडिका सभी को पता होना चाहिए, मैंगो का वैज्ञानिक नाम है। इसके अलावा अन्य जो विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में SSC रेलवे वगैरह में प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए वैज्ञानिक नाम के सवाल भी देखते हैं। बरगद का वैज्ञानिक नाम है फिकस बेंगालेंसिस। एप्पल का जो वैज्ञानिक नाम है सेब का वो मालस डोमेस्टिका है। गेहूं का है ट्रिटिकम एस्टिवम, बहुत बार एग्जाम आया हुआ है। चावल का है ओराइजा सटाइवा। एप्पल जो हो गया मालस डोमेस्टिका। लेमन का है सिट्रस लेमन, ऑरेंज का सिट्रस सिंसेसिस है। मटर का है दोस्तों पीसम सटाइवम है। भारतीय मेंढक का वैज्ञानिक नाम है राना ट्रिगिना। मोर का है पावो क्रिस्टेटस है, वो मोर का वैज्ञानिक नाम है। जो घरेलू मक्खी है हाउस फ्लाई है, इसका वैज्ञानिक नाम है मस्का डोमेस्टिका। छुई मुई है जो टच मी नॉट का साइंटिफिक नेम है मिमोसा पुडिका। पांथेरा पार्डस है, ये लियोपार्ड का साइंटिफिक नेम है। टाइगर का है दोस्तों पैंथेरा टिग्रिस है और लायन का है पैंथेरा लियो हो जाएगा। और जो वहाँ पर बात करूँ मैं आपके बर्षिका रेपा की, वो फील्ड मस्टर्ड, वो जो सरसों का कह सकते हो वो साइंटिफिक नेम है। बिल्ली का है फेलिस कैटस और जो बूटा मोनोस्पर्मा है वो प्लास पेड़ का वैज्ञानिक नाम है। अगला सवाल, एक मीटर में कितने माइक्रॉन होते हैं? एक मीटर में माइक्रॉन की बात करें तो ten to the power six, दस की घात छः माइक्रॉन होते हैं। एक माइक्रॉन में आप कह सकते हो मीटर तो उल्टा हो जाएगा, दस की घात माइनस छः होते हैं। कौन सा तत्व एकल परमाणुकता युक्त होता है, यानी उस एलिमेंट की कितने तत्व अधिकतम जुड़ सकते हैं, तो कौन सा तत्व है जिसमें केवल एकल परमाणुकता है, तो वो तो कहीं ना कहीं आपके गोल्ड हो जाएगा। इनमें से ऑप्शन ए करेक्ट है, जो कि गोल्ड ऐसे नहीं आपने ए you to इस प्रकार नहीं देखा, केवल ए यू के फॉर्म में ही आप देख पाते हो, तो ये एकल परमाणुकता है, अदर किसी से ये रिएक्शन नहीं करता है, इसलिए तो एटोमिसिटी ऑफ गोल्ड है वो वन रहती है। बाकी बहुत बार एग्जाम आता है सल्फर फॉस्फोरस की परमाणुकता। सल्फर आप देखेंगे एस एट के फॉर्म में, और जो सल्फर के बाद फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस ये पी फोर आपने देखा होगा, तो इसकी परमाणुकता चार होती है, ऑक्सीजन की दो होती है, सल्फर की आठ होती है। और अणु की परमाणुकता होती क्या, तो किसी अणु संरचना में प्रयुक्त होने वाले परमाणु की जो संख्या है उसकी एटोमिसिटी कहलाती है। अगला सवाल, निम्न में से कौन सा पादप के मूल तंत्र के मुख्य कार्य में शामिल नहीं है? पादप के जो मूल तंत्र है उसके मुख्य कार्य में शामिल कार्य कौन सा नहीं है? तो ये पौधे के हिस्से को भोजन की आपूर्ति करना, ये इसके कार्य के अंतर्गत नहीं आता है। अगला सवाल, पन्ना का रंग है वो कैसा होता है? पन्ना का रंग हरा होता है। इसका जो केमिकल फॉर्मूला में beryllium aluminium silicate with chromium रहता है। तो जो आपको इससे पहले पुखराज का पूछा गया था, तो पन्ना का भी आपको जो रासायनिक सूत्र में कौन कौन से एलिमेंट है, बेरिलियम रहता है, एल्यूमिनियम रहता है, सिलिकेट रहता है और क्रोमियम रहता है। बेरिलियम, एल्यूमिनियम, सिलिकेट और क्रोमियम, ये सभी एलिमेंट। अगला सवाल, प्राथमिक मूल या जो संचयी मूल है, जो स्टोरेज रूट है, वो कौन सी नहीं है? तो संचयी मूल प्राथमिक मूल है, स्टोरेज रूट है, वो कौन सी नहीं, तो कौन सी है ये बता देता हूँ। इनमें से जो भी नहीं था वो कनेक्ट करना था।
संचयी, जिसे मांसल मुसला मूल कहा जाता है। स्टोरेज टैप रूट के अंतर्गत चार मूल आती हैं, कोनिकल, फूजीफॉर्म, नेपीफॉर्म, ऑप्शन में ये इंग्लिश में ही दे रखा था, कुंभी रूप बोलते हैं जिसे, और ट्यूबरस होती है, कंदिल या गांठदार, ये चार फॉर्म रहती है जो स्टोरेज रूट की रहती है। अगला सवाल देखते हैं, मनोविश्लेषण का जन्मदाता, फादर ऑफ साइको एनालिसिस है वो किसे माना जाता है? मनोविश्लेषण का जनक है वो सिगमंड फ्रायड को माना जाता है, जो ऑस्ट्रिया के मनोवैज्ञानिक हैं। ये मनोविश्लेषण का आपको पूछना कि मनोविज्ञान का, तो मनोविज्ञान की बात करें साइकोलॉजी की, इनके आदि जनक अरस्तु हैं और आधुनिक मनोविज्ञान के जनक हैं विलियम्स जेम्स। अगला सवाल देखते हैं, किस पौधे की, जो किस क्षेत्र के पौधे वो रात्रि को कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं? वैसे होता क्या है, जो पौधे रहते हैं वो दिन को सी ओ टू ग्रहण करते हैं और ओ टू छोड़ते हैं। यहाँ पर पूछ लिया किस क्षेत्र के पौधे हैं वो रात्रि को सी ओ टू ग्रहण करते हैं, ना कि दिन को। तो रात्रि को सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करने वाले पौधे हैं वो मरुस्थल क्षेत्र के हैं, डेजर्ट के रहते हैं। ऐसा क्यों करते हैं कि आमतौर पर जो डेजर्ट वाले पौधे होते हैं पानी बहुत कम होता है, जहाँ पर मरुस्थल है, रेगिस्तान है, तो आमतौर पर पौधे क्या करते हैं, दिन के समय हरे पौधों में मौजूद वर्णक क्लोरोफिल की मदद से अपना भोजन बनाने के लिए प्रकाश संश्लेषण करते हैं। लेकिन मरुस्थल में पाए जाने वाले पौधे रात के समय इस प्रकार ये फोटोसिंथेसिस करके कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं। तो मरुस्थल में दिन के समय मौसम बहुत गर्म होता है और वर्षा की मात्रा कम होती है, इसलिए पानी की कमी को रोकने के लिए रात के समय प्रकाश संश्लेषण करते हैं, जिसमें उनको सी ओ टू की आवश्यकता रहती है, इसलिए वो रात्रि को करते हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोमेटा में वो संग्रहित किया जाता है, जो कि जेरोफाइट्स की पत्तियां हैं, और वे फिर अगले दिन फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करते हैं। अगला सवाल, किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन किस भौतिक राशि फोर्स के द्वारा वस्तु की स्थिति आप चेंज कर सकते हो। चुंबकीय फ्लक्स से संबंधित सही कथन आपको बताना था। तो चुंबकीय फ्लक्स की बात करें, किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे किसी तल से गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को ही उसका चुंबकीय फ्लक्स बोला जाता है। कोई भी ऑब्जेक्ट है, आपको यदि आपने चुंबकीय क्षेत्र के मध्य रख दिया तो इस ऑब्जेक्ट से टोटल कितनी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं गुजर रही है उनकी संख्या को ही चुंबकीय फ्लक्स बोला जाता है। तो चुंबकीय फ्लक्स वह भौतिक राशि है जो किसी तल या फिर किसी चालक तार की कुंडली से होकर गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र का संपूर्ण परिमाण बताती है कितनी क्षेत्र रेखाएं हैं। और इसको किससे डिनोट किया जाता है, फाई से इस प्रकार डिनोट करते हैं। चुंबकीय फ्लक्स एक अदिश राशि रहती है, इसकी विमा है M one L two T minus two A one रहती है। और जो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है वो वेबर है और इसका व्युत्पन्न मात्रक वोल्ट सेकेंड, सी जी एस मात्रक मैक्सवेल है। अगला सवाल, वेबर पर सेकेंड किसकी यूनिट है? विभव की। वेबर पर सेकेंड है वो विभव की इकाई हो जाएगी। और वेबर यानी डब्ल्यू बी है, ये किसकी इकाई है? तो वेबर है मैग्नेटिक फ्लक्स की यूनिट है। नेक्स्ट वाला देखते हैं, पार्सेक किसकी इकाई है? लंबाई की, लंबी दूरी वाली है जो आकाशीय, वो लंबाई है, पार्सेक है, लाइट ईयर है, ये सभी। पदार्थ की मात्रा का ऐसे यूनिट क्या है? पदार्थ की मात्रा को मोल से, मोल इसकी ऐसा यूनिट हो जाएगी, मोल करेक्ट है।
जीवाणु जनित रोग कौन सा है? जीवाणु जनित यानी बैक्टीरिया से होने वाले रोग में टिंकू सीडी में बनी है पट्टा जो यहाँ पर ट्रिक रहती है, तो इनमें से डिप्थीरिया जो ऑप्शन में दे रखा था, टिंकू यानी टी टेटनस हो जाएगा, फिर टी यानी टीबी भी रहता है, कु यानी कुष्ठ रोग, ठीक है, सी डी यानी सी यानी सिफिलिस, डी यानी डिप्थीरिया, मैं यानी मेनिनजाइटिस बनी है पट्टा का, नी यानी निमोनिया है, हे यानी हेजा है, पट्टा का यानी प्लेग, टाइफॉइड, काली खांसी, एंथ्रेक्स भी होता है जीवाणु से, ये भी याद रखना है। तो ये कुछ जीवाणु जनित रोग हैं। जब हम एक प्याज काटते हैं तो इससे एक गंध उत्सर्जित होती है और हमारी आंखों में आंसू भी आ जाते हैं। ये कौन सा यौगिक ताजे कटे हुए प्याज से आने वाली गंध और आंसू हेतु उत्तरदायी है? तो सल्फर के कारण सल्फ्यूरिक एसिड इसमें मौजूद रहता है। जल का निर्माण हाइड्रोजन के साथ किसके रिएक्शन से होता है? तो H two O है तो हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन होगा, ये सवाल है। एक पर्ण फलक में सिराओं का विन्यास है जिसे सिरा रचना कहा जाता है। जैसे कि ये एक पत्ती रहती है ना, उसमें किस प्रकार से वेंस रहती हैं वो सभी आपको देखना है। तो अलग अलग उसमें शिराएं रहती है पत्ती में, ये इनका विन्यास जो रहता है वो है शिरा रचना है, वेनेशन उसे बोला जाता है, शिराओं का विन्यास है जिसमें इनमें जो वेंस रहती है। सोने और चांदी के शुद्धिकरण हेतु किस अम्ल का उपयोग किया जाता है? सोने और चांदी के शुद्धिकरण के लिए एक्वारेजिया आपने सुना होगा, जिसमें नाइट्रिक एसिड भी रहता है। एक्वारेजिया है जो किसका मिक्सचर होता है, ये एग्जाम में पूछा जाता है बहुत बार। नाइट्रिक एसिड और साथ ही साथ एच सी एल का मिश्रण होता है, जिसमें रेशियो जरूर इंपॉर्टेंट याद रखना है। तो H C L one two three, तो तीन एच सी एल हो जाएंगे और बाकी है वो एक रहता है, तो एक और थ्री एच एन ओ थ्री और एच सी एल का रेशियो रहता है। अगला सवाल यहाँ पर देखते हैं, किसमें ग्लाइकोजन, पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटाए ब्यूटारेट कण, सल्फर कण और गैस रिक्तिकाएं शामिल होती है? तो कोशिका द्रव में, किसमें कोशिका द्रव है उसमें ग्लाइकोजन, पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटाइरेट कण, सल्फर कण और गैस रिक्तिकाएं रहती हैं। समुद्र तल पर मानक वायुमंडलीय दाब पर तथा सेल्सियस के पैमाने पर जल के 45 डिग्री अक्षांश पर क्वथनांक रहता है जल का, वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड है। किस खनिज से आतिशबाजी में हरा रंग उत्पन्न होता है? बेरियम से। बेरियम से अभी यहाँ पर एक पर्यावरण हितैषी यानी ग्रीन पटाखों के लिए, यानी पर्यावरण को देखिए बेरियम से क्या होता है, बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है, इसलिए अभी बेरियम के स्थान पर सरकार ने प्रतिबंध लगा के सोडियम के इस्तेमाल को मंजूरी दी है, जिसमें विस्फोट है, धमाका जोरदार होता है लेकिन धुआं कम निकलता, प्रदूषण नहीं होता है। तो ये सभी पर्यावरण हितैषी के लिए बेरियम का इस्तेमाल बंद किया गया है। तो बेरियम क्यों, इसमें हरा रंग है वो बेरियम की उपस्थिति से निकलता है, तो बेरियम क्लोराइड है आतिशबाजी में हरा रंग प्रदर्शित करता है। और स्ट्रोंशियम, स्ट्रोंशियम कार्बोनेट है वो लाल रंग करता है, सोडियम नाइट्रेट पीला करता है, कैल्शियम क्लोराइड संतरा, बेरियम क्लोराइड हरा, कॉपर क्लोराइड नीला रंग प्रदर्शित करते हैं। पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? पक्षियों का वैज्ञानिक अध्ययन है ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। क्या दोस्तों याद रखना है, पक्षियों का वैज्ञानिक अध्ययन है वो ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। अगला सवाल, काला आजार रोग किसके कारण होता है? प्रोटोजोआ। काला आजार रोग है, ऊपर ये अपन ने देखा है, जो प्रोटोजोआ से होने वाले रोग उसमें काला अजार भी था। तो लिशमैनिया परजीवी के संक्रमण के कारण ये भी पूछा जाता है कौन से परजीवी है, कौन सा प्रोटोजोआ, तो लिशमैनिया परजीवी हो जाएगा। नेक्स्ट वाला देखते हैं, कोलेजन एक प्रकार का क्या है? कोलेजन एक प्रकार का प्रोटीन है, कोलेजन एक प्रकार का प्रोटीन है, ये याद रखना है। एक फ्यूज किससे विद्युत परिपथ की सुरक्षा करता है? एक फ्यूज है ओवरलोडिंग से विद्युत परिपथ की सुरक्षा करता है। एग्जाम में पूछा जाता है फ्यूज वायर है कौन सी मिश्र धातु से बना होता है, जो एलॉय है उसमें आपके लेड रहता है और साथ ही साथ टिन रहता है, लेड और टिन से बना होता है फ्यूज वायर। ग्लाइकोजन नामक पेप्टाइड हार्मोन है वो किसके द्वारा स्रावित होता है? अग्नाशय से। ग्लाइकोजन जो पेप्टाइड हार्मोन है वो अग्नाशय से स्रावित होता है, इंसुलिन और ग्लाइकोजन। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, स्पाइडर वेब से यानी मकड़ियाँ हैं अपने जाले हैं वो किससे बनाती हैं? तो मकड़ियाँ अपने जाले हैं रेशम से बनाती हैं, जो प्रोटीन से बना एक प्राकृतिक फाइबर यही दे रखा है। तो spider webs are made up of, तो सिल्क से ये जाले बनाती है मकड़ियाँ, और ये जो प्रोटीन से बना एक प्राकृतिक फाइबर है जो सिल्क है, ये नेचुरल फाइबर है जो कि प्रोटीन से बना होता है। अगला सवाल लिखते हैं, which of the following is a characteristic of conservative force के बारे में आपको पूछा है। संरक्षी बल है उसकी कौन सी गुण है, कौन सी विशेषता है? तो वर्क डन बाई इट्स है संरक्षी बल में वो कंप्लीटली रिकवर कर सकते हैं जो भी कार्य किया जाता है संरक्षी बल में। तो वे बल जिनके द्वारा किया गया कार्य का मान पथ पर निर्भर नहीं करता है उन्हें संरक्षी बल कहा जाता है। कौन सा पथ का इस्तेमाल किया गया तो उस कार्य करने में यहाँ से यहाँ तक जा रहे हो या फिर डायरेक्ट जा रहे हो, इसका उपयोग नहीं किया जाता है। पथ का बल है जिसका कार्य करते हैं आप, उसका मान पथ पर डिपेंड नहीं करता, वो संरक्षी बल है। जैसे गुरुत्वाकर्षण बल है, केंद्रीय बल है, चुंबकीय बल है, प्रत्यास्थ है, लॉरेंस बल है, ये सभी संरक्षी बल कहलाते हैं। अगला सवाल देखते हैं, is the water transporting issue in plant है। तो पौधों में जल का परिवहन है वो जाइलम उत्तक से होता है, भोजन का होता है फ्लोएम से, फूड का। अगला सवाल, reference to atomicity argon. Argon की परमाणुकता मैंने बताया अक्रिय रहता है, किसी से रिएक्शन नहीं करता, तो आर्गन वाले जो एलिमेंट जैसे कि अक्रिय गैस वाला अट्ठानवे ग्रुप वाला एलिमेंट है आर्गन है, तो इसकी परमाणुकता ये एक रहती है, मोनो एटॉमिक कह सकते हो। फास्फोरस की पी फोर, ऑक्सीजन की टू रहती है, सल्फर की आठ होती है। अगला सवाल देखते हैं, बाह्य वातावरण के साथ जीवों के स्व विनिमय और साम्य स्थिति बनाए रखने की प्रवृत्ति है वो समस्थापन कहलाती है। क्या? समस्थापन, होम्योस्टासिस आप कह सकते हो। और इसमें क्या होता है, किसी तंत्र का एक ऐसा गुण होता है जिसके द्वारा वो अपने आंतरिक पर्यावरण में आवश्यक परिवर्तन करके ताप, पीएच आदि को वो नियत रखता है। कौन सा पादप हार्मोन वृद्धि को नियंत्रित करता है? जो पौधों में हार्मोन, कौन सा पादप हार्मोन है जो वृद्धि को, पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करता है, विशेषकर तने में कोशिका दीर्घन को उत्तेजित करता है, तो वृद्धि को कंट्रोल करता है वो ऑक्सिन हो जाएगा।
और ऑक्सीजन से पत्तियों और फलों के पतन को भी नियंत्रित करने में सहायक है। जो प्रमुख पौधों के हार्मोन है वो auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid और इथाइलिन है। इन सभी कुछ इंपॉर्टेंट कार्य बताऊं, जैसे ऑक्सीजन की बात कर रहे हैं तो कोशिकाओं की लंबाई में वृद्धि करता है, कोशिका विभाजन में सहायक है, पौधों की गतियों पर कंट्रोल करता है, पत्तियों को गिरने से रोकता है, बीज रहित फलों के उत्पादन में भी ये सहायता करता है ऑक्सीजन हार्मोन। जिब्रेलिन की बात करें तो बीजों में शीघ्र अंकुरण में सहायक रहता है वो जिब्रेलिन है। और पौधे बौने पौधों की लंबाई में वृद्धि भी जिब्रेलिन, पौधों की पत्तियों को चौड़ी करने में सहायक जिब्रेलिन। साइटोकाइनिन है, प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक है वो साइटोकाइनिन है। कोशिका एवं तने की लंबाई में ये पार्श्व कलिका में वृद्धि करता है, जड़ों व पत्तियों की वृद्धि रोकने में सहायक है। अंकुरण के समय ये विशेषकर या उपयोग होता है वो किसका, जिब्रेलिन का होता है। और अंकुरण के समय उत्प्रेरक उत्पन्न करता है वो साइटोकाइनिन करता है। फिर एब्सिसिक एसिड बात करूँ तो ये वृद्धि रोधक है, बहुत बार एग्जाम आता है वृद्धि रोधक पौधों में कौन सा हार्मोन है, ये दोस्तों जो है एब्सिसिक एसिड हो जाएगा, वृद्धि रोधक है। अगला सवाल लिखते हैं, चिकित्सा क्षेत्र में इलेक्ट्रोड एक छोटे धातु प्लेट या सुई के समान एक ऐसी डिवाइस है जो उपचार या सर्जरी के लिए एक उपकरण में रोगी तक विद्युत शक्ति है वो इलेक्ट्रोड के माध्यम से पहुंचाई जाती है। सभी गैर शून्य वेक्टर हैं उसे उपयुक्त वेक्टर कहा जाता है। और निम्न में से किस तरल पदार्थ का पीएच वैल्यू, इसकी नंबरिंग नहीं, ऊपर भी एक क्वेश्चन रह गया था जिसकी नंबरिंग नहीं हुई थी। इस प्रकार वैसे नंबरिंग में 97 सवाल बन रहे थे, दो सवाल ये और हो जाएंगे तो लगभग 100 सवाल हो ही जाएंगे। किस तरल पदार्थ का पीएच मान सबसे अधिक है, तो यहाँ पर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो ऑप्शन में देख रहे हो केमनोफोर, जिसकी जो पीएच वैल्यू है वो सबसे अधिक रहती है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, और इसकी पीएच वैल्यू होता है ये क्षारीय रहता है 10 होती है। बाकी जैसे ह्यूमन ब्लड की मानव रक्त की बात करूँ 7.4 रहती है, 7.35 से 7.45 के मध्य वेरी करती है। और जो अम्लीय वर्षा होती है 2 से 5.6 तक। ह्यूमन यूरिन है जो मानव आपके मानव मूत्र की पीएच वैल्यू 6 और फिर सिरका विनेगर की 2.9 और समुद्री जल का 7.5 से 8.4, अमोनिया की 10 से 11.6 है, मिल्क की 6.5 से 6.7, बियर्स हैं इनकी 4.5 है, वाइन शराब की 2.8 से 3.8, टमाटर की 4 से 4.9, ऑरेंज की 3.69 से 4.34, एप्पल्स की सेब की 3.3 से 4 और अंगूर की है वो 2.9 से 3.82। तो पीएच स्केल 0 से लेकर 14 तक रहती है। पीएच का मतलब पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन या फिर पावर ऑफ हाइड्रोजन कह सकते हो। मैग्नीशियम का रासायनिक प्रतीक क्या होता है? मैग्नीशियम को Mg से डिनोट किया जाता है, ये रासायनिक प्रतीक हो जाएगा। और आधुनिक आपको कमेंट करना है मैग्नीज का, आप कंटिन्यू दी वीडियो देख रहे हो, मैग्नीशियम नहीं मैग्नीज का रासायनिक प्रतीक क्या होता है जरूर कमेंट करना। सवाल है आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज पंक्तियां हैं, वो इस वाली ये पंक्तियां हैं, इन्हें आवर्त कहेंगे। और ये जो ऊपर वाले कॉलम है ये आपको पूछा जो क्षैतिज पंक्तियां वो आवर्त कहलाती हैं और ये ग्रुप रहते हैं। अगला सवाल, निम्न में से कौन सा कथन सही है? चार स्टेटमेंट दे रखे हैं, पूछा कौन सा सही है, तो सही वाला ये पहला ही मैं बता रहा हूँ। किसी विशेष तात्कालिक समय में समान फेज वाली तरंग में दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी को वेवलेंथ कहा जाता है, तो वेवलेंथ की परिभाषा यहाँ पर सही दे रखी है।
अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, वह कौन सी प्रक्रिया है जिसमें अशुद्ध पानी को उबालकर वाष्प इकट्ठा की जाती है तथा इसे एक अलग कंटेनर में संग्रहित फिर ठंडा किया जाता है, जिससे कई ठोस संदूषक निकल जाते हैं। उबालने से ठोस संदूषक है वो निकल जाते हैं। यह आसवन है या फिर डिस्टिलेशन इसको कहा जाता है। कौन सा रोग वायरस के कारण नहीं होता है? वायरस विषाणु से होने वाले रोग में ये प्लेग हो जाएगा जो विषाणु जनित नहीं है। बाकी वायरस से होने वाले रोग हैं, रेखा हमें हिट करके पोएचे छोड़ गई। बहुत बार ये ट्रिक मैं आपको बता चुका हूँ। रेखा यानी रेबीज, ख यानी खचरा, herpes, meningitis, hepatitis, trachoma, polio, AIDS, चेचक, छोटी माता, डेंगू, गलसोद, इन्फ्लुएंजा, ये सभी वायरस जनित रोग हैं। अगला सवाल देखते हैं, यहाँ पर पूछा है क्यूएस रैम की फुल फॉर्म क्या है? तो quick reaction surface to air एक मिसाइल हो जाएगी। यकृत प्रभावित होता है और पित्तरंजों के जमाव के कारण त्वचा और आंखें पीली हो जाती हैं। ये कौन सा पाचन विकार यहाँ वर्णित है? तो पीलिया रोग की बात हो रही है और पीलिया रोग से प्रभावित अंग रहता है लिवर, यकृत रहता है, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल, न्यूनतम तापमान जिस पर कोई पदार्थ आग पकड़ता है उस पदार्थ को उसे पदार्थ का क्या कहा जाता है? तो न्यूनतम तापमान जिसे प्रज्वलन तापमान कहा जाता है, जहां पर कोई पदार्थ आग पकड़ लेता है। पोटेशियम परमैंगनेट के एक अणु में कितनी ऑक्सीजन परमाणु मौजूद होते हैं? तो पोटेशियम परमैंगनेट के एक अणु में आप देख रहे हो कितने ऑक्सीजन, चार ऑक्सीजन हैं। तो ये केमनोफोर इसका फॉर्मूला है। कूलाम प्रति सेकंड किसके बराबर होता है? एम्पियर की आपको दे रखी है परिभाषा। देखिए एम्पियर क्या होती है? धारा। धारा का जो प्रतीक है, प्रतीक नहीं, धारा का जो यूनिट है वो एम्पियर है। तो धारा क्या होती है? आवेश प्रवाह की दर, आवेश बटा समय तो धारा रहती है, आवेश प्रवाह की दर समय। तो आवेश का मात्रक यहाँ पर कूलाम रहता है और समय का टी, तो कूलाम प्रति सेकेंड है वो एम्पियर के तुल्य होता है। निम्न में से किसे क्षारीय मृदा धातु कहा जाता है? ग्रुप एक क्षारीय धातु, ग्रुप दो क्षारीय मृदा धातु है जिसमें beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम रहते हैं। तो बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी है, इस प्रकार जो ट्रिक रहती है। अगला सवाल देखते हैं, स्थल मंडल जो लिथोस्फीयर है वो किस क्रिया के जरिए दुर्बल ताप मंडल जो एस्थेनोस्फीयर है उसके ऊपर चला जाता है? सतह विवर्तनी के माध्यम से स्थल मंडल है वो दुर्बल ताप मंडल के ऊपर चला जाता है सतह विवर्तनी के माध्यम से। अगला सवाल देखते हैं, परिभाषा दे रखी है, ये परिभाषा प्रवाल की है। प्रवाल क्या करता है? प्रवाल एक स्थानबद्ध प्राणी है जो पृथ्वी पर जैविक मूल की विशालतम संरचनाओं का निर्माण करने के लिए शैवाल जैसे पादपों के साथ अपने संबंधों पर निर्भर है। समान पदार्थ के अणुओं के बीच के आकर्षण बल को सहसंजक बल बोला जाता है। जो समान एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य आकर्षण फोर्स है वही सहसंजक बल है। ग्रेट बेयर कहा जाने वाला तारामंडल कितने चमकीले तारों से बना है? ग्रेट बेयर यानी बात हो रही है यहाँ पर उर्सा मेजर की, सप्तऋषि मंडल की। तो सात तारे हैं, उनका समूह है सप्तऋषि मंडल, जैसे ग्रेट बेयर, उर्सा मेजर या फिर सप्तऋषि मंडल कहा जाता है।
एसआई उपसर्ग में 10 की घात माइनस पंद्रह को क्या कहा जाता है? फेमटो कहा जाता है। सारे मैं बता ही देता हूँ आपको जितने भी यहाँ पर परफिक्स हैं। जैसे योटा होता है दस की घात चौबीस से, जेटा दस की घात इक्कीस से, एक्जा दस की घात अट्ठारह, ये माइनस में नहीं सभी पॉजिटिव है। और माइनस का आपको पूछा था दस की घात माइनस पंद्रह जो फेमटो कहलाता है, दस की घात एक रहती है पॉजिटिव में, वो डेका है दो हेक्टा तीन किलो छः मेगा, दस की घात छः मेगा है, और नौ है वो गीगा है, टेरा दस की घात बारह, और पेंटा है दस की घात, पेटा है दस की घात पंद्रह, एक्जा है दस की घात अट्ठारह, जेटा दस की घात इक्कीस, योटा दस की घात चौबीस। इसी प्रकार डेसी दस की घात माइनस एक को डेसी, माइनस दो सेंटी, माइनस तीन मिली, माइनस छः माइक्रो, माइनस नौ नैनो, दस की घात माइनस बारह पिको, दस घात माइनस बारह याद रखना पिको, फेमटो दस घात माइनस बारह एटो, एटो दस घात माइनस अट्ठारह, जेप्टो इक्कीस और योक्टो है दस घात माइनस चौबीस। अगला सवाल, पीलिया सॉरी पोलियो का टीका किसने विकसित किया था? पोलियो का टीका है जोनास साल्क के द्वारा विकसित किया गया था पोलियो का टीका उन्नीस सौ तिरपन में, जो कि अमेरिकन मेडिकल रिसर्चर हैं जोनास साल्क के द्वारा। कौन सा जिंक कार्बोनेट और जलीय जिंक सिलिकेट के प्राकृतिक अधिमिश्रण खनिज सामान्य नाम है? तो कैलामाइन हो जाएगा, जिसमें जिंक कार्बोनेट, जलीय जिंक सिलिकेट है, ये सभी। मार्श गैस का दूसरा नाम मीथेन है। अगला सवाल है कि किसका उपयोग किसी व्यक्ति के आंखों के अंदर दबाव को मापने के लिए किया जाता है? वो है दोस्तों टोनोमीटर का उपयोग है। आंखों के अंदर जो दबाव रहता प्रेशर है, उसको मेजर करने के लिए टोनोमीटर का उपयोग होता है। नेक्स्ट सवाल, भारत में पहला रॉकेट किस वर्ष लॉन्च किया गया था? उन्नीस सौ तिरसठ में। भारत का प्रथम रॉकेट लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ तिरसठ में। पहला रॉकेट नेकी अपाचे संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से प्राप्त किया गया था, जिसे 21 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ में प्रमोचित या फिर लॉन्च किया गया था। नेकी अपाचे इसका नाम है। भारत का पहला स्वदेशी प्रज्ञापी रॉकेट है, उसका नाम है आर एच पिचहत्तर, जो उन्नीस सौ सड़सठ में प्रमोचित किया गया था। ये भारत में निर्मित था, जिसका नाम था आर एच पिचहत्तर। अगला सवाल, माध्यम के अणुओं को जब कंपन के माध्यम के अणुओं को जब कंपन ऊर्जा के स्तर से उत्तेजित किया जाता है तो इनके द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन है वो रमन प्रभाव के परिणाम स्वरूप होता है। सपनों के वैज्ञानिक अध्ययन को, जो सपने आते हैं उनका वैज्ञानिक अध्ययन है वो ओनिरोलॉजी कहलाता है। अंतिम सवाल यहाँ पर, कौन सी गैस प्राकृतिक रूप से फास्फोरस युक्त कार्बनिक पदार्थों के अवायवीय क्षय के जरिए निर्मित होती है? फॉस्फीन गैस है वो प्राकृतिक रूप से फास्फोरस फास्फोरस युक्त का अकार जो कार्बनिक पदार्थ हैं उनके अवायवीय क्षय के जरिए उत्पन्न होती है, वो फॉस्फीन गैस हो जाएगी। इस टाइप से आप देख रहे हो जो सीजीएल 2021 की इक्कीस शिफ्ट में पूछे गए टोटल 100 साइंस के सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट कवर हो गए। इसकी पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल होने वाली है। बाकी जितने भी सवाल पाँच सौ पच्चीस सवाल पूछे गए तब की बार सीजीएल में, इसी प्रकार सीएचएसएल के जो भी जीके के सवाल है वो पीडीएफ फाइल आप toptrendinggk.in website से डाउनलोड कर सकते हो। उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। डेमो वीडियो भी है किस प्रकार डाउनलोड करनी वो भी आप चेक कर सकते हो। और अभी जो फेस्टिवल ऑफर चल रहा है टेक्स्ट बुक पर, जिसमें यदि आप TTGK Coupon Code use करते हैं तो आपकी दो सौ अस्सी रुपये में चौदह मंथ की वैलिडिटी का पास मिलने वाला, अनलिमिटेड mock test अटेम्प्ट कर सकते हो। तो इस बेहतरीन अपॉर्चुनिटी को जरूर ग्रैब कर लेना। मैं मिलता हूँ ऐसी किसी नए वीडियो के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।